तो इस वक्त अभी हम राजगीर के सोनभंडार में हैं और सोनभंडार यह जगह है, ये पर्वत जो आप देख रहे हैं सोनभंडार के बारे में हम जानना चाहेंगे। यहाँ के निवासी हैं, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम हुआ sir Ravishankar Upadhyay, tourist guide Rajgir.
अच्छा अच्छा, तो आप टूरिस्ट गाइड हैं।
जी सर।
रविशंकर जी, कहाँ के रहने वाले हैं आप?
हम लोग उपाध्याय टोला राजगीर के रहने वाले हैं सर।
राजगीर के ही रहने वाले हैं।
जी, ऐसे गांव के बगल में राम हरिपिंड गांव नाम है मेरा सर, वहाँ का निवासी।
क्या क्या अच्छा, यानी कि लोकल निवासी हैं आप यहाँ।
जी जी
क्या कहानी है ये सोनभंडार की कहानी क्या है?
जी सर, जगह का नाम है सोनभंडार। साफ बोर्ड पर भी लिखा हुआ है सर सोनभंडार, लेकिन लोग सोना समझ कर आते हैं। तो सोन का सिद्ध हिंदी होता है सुरंग, लंबा टर्नल। तो इस दरवाजा के पीछे ये जांगला जो देख रहे हैं सर, इस जांगला के पीछे तीन माइल की एक लंबी गुफा दरवाजा का निशान बना हुआ है, जो सप्तर्णी गुफा और बिपली गुफा है, जहाँ से आपका गर्म पानी का झरना बह रहा है। उसी की जस्ट बगल से पाँच सौ पैंसठ सीढ़ी चढ़ के जब ऊपर व्यवहारगिरी पहाड़ पर जाइएगा तो दोनों गुफाओं मिलेगा। दोनों गुफाओं से संपर्क यहाँ तक बना हुआ है। तो जब भगवान बुद्ध को कुशीनगर में मृत्यु हुआ था तो तीन महीने के बाद उसी गुफा के प्रांगण में प्रथम बौद्ध सम्मेलन एक मीटिंग किया गया था, जो 500 बौद्ध भिक्षुओं के साथ किया गया था और लिखा गया था सुपिटक विनय पिटक अभिधम्म, मतलब त्रिपिटक की रचना मुनि कश्यप जी के द्वारा किया गया था। तो जांगला के ठीक सामने एक दरवाज़ा का निशान बना हुआ है सर, उसी दरवाज़ा के पीछे जैन मुनि गौतम स्वामी तपस्या करते थे। तो राजा बिंबिसार का बेटा अजातशत्रु पैसे के लालच में अपना पिता को झूले वाली कारागार में तड़पा तड़पा कर मार डाले थे। उनकी पत्नी रानी कौशल्या ने गुस्से में आकर सारी धन संपत्ति इसी गुफा के भीतर में जैन मुनि गौतम स्वामी को दान दे दिए थे। जैन मुनि गौतम स्वामी साधु थे, उनको धन का जरूरत नहीं था। वो अपने तपस्या के बल से पत्थरों की चट्टानों से दरवाज़ा को ब्लॉक कर दिया गया। तो जब राजा बिंबिसार का खजाना जानकर जब अंग्रेज का शासन आया तो उसी ठीक जांगला से तोप लगाया, तोड़ने का कोशिश किया, टूटा नहीं, काला दाग होकर रह गया। उसी बीच कलकत्ता का प्रथम वैज्ञानिक डॉक्टर जगदीश चंद्र बसु ने जब गर्म पानी को टेस्ट लिया तो ऐसा पता चला कि इस पहाड़ के भीतर में काफ़ी विस्फोटक पदार्थ है, अगर इसे छोटा डायनामाइट से तोड़ा जाए तो टूट जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन ज्वालामुखी फूटेगा श्रीमान तो आग लगने की भय थी और गर्म पानी का झरना बंद होने का उम्मीद था। इसी निर्भय के कारण ब्रिटिश गवर्नमेंट उन्नीस सौ चार पाँच में ऐसा कानून पारित किया गया कि जो धर्म स्थल को नष्ट करेंगे उसे कड़ी से कड़ी सजा मिलेगा, नहीं तो पाँच हज़ार रुपया का जुर्माना देना पड़ेगा। इसी निर्भय के कारण भारत सरकार इसे राज का राज रहने दिया। तो ठीक दरवाज़ा के सामने एक मंत्र लिपि लिखा गया है सर, वो मंत्र का नाम था शंख लिपि, कि जो भी व्यक्ति मंत्र को उच्चारण करेंगे ऑटोमेटिक दरवाज़ा खुलेगा। लेकिन नालंदा की द्वितीय विश्वविद्यालय में तीन बड़ी लाइब्रेरी थी, रत्न सागर, रत्न रंजन, रत्न दधि। उसे ग्यारह सौ निन्यानवे में जब अलाउद्दीन बख्तियार खिलजी का आक्रमण हुआ, उसी आक्रमण में सारी लाइब्रेरी में आग लगा दिया गया, जो छह माह तक इसकी पुस्तक जलते रह गया। देश विदेश में इसकी पढ़ाई नहीं हुआ, इसी कारण से खुल सिम सिम बंद सिम सिम का कोड भाषा में बदल गया। तो गेट के सामने एक बगल में एक लिपि और पाया गया सर, जो संस्कृत पाली मिक्स है, उसे संस्कृत में अनुवाद किया गया है। निर्माणा लाभाय तपस्वी योगे शुभ गुहे अरहट प्रतिमा प्रतिशते आचार्य मुनि भैरव देव थर्ड परसेंट एडी। इससे क्लियर से निकलता है सर कि राजा बिंबिसार का बेटा आजात शत्रु राज किया, आजात शत्रु का बेटा उदयन यहाँ से राजधानी उठाकर पाटलिपुत्रा में बसा दिया गया। तो कालांतर में जगह खाली पड़ गया, यानी सत्रह सौ साल पूर्व पहाड़ काटकर दो गुफाओं का निर्माण किया गया, एक पश्चिमी गुफा और पूर्वी गुफा। तो पश्चिमी गुफा से जैन तीर्थंकरों का प्रतिमा मिला, जैसे में चौबीसवें तीर्थंकर भगवान महावीर स्वामी का प्रतिमा। उन्होंने दरवाजा बंद किया, उन्होंने मंत्र लिखा। नीचे डेढ़ फीट गड्ढे से तीसरे तीर्थंकर पारसनाथ और आदित्यनाथ का प्रतिमा, लेकिन कीमती पत्थर रहने के कारण सर जब से मूर्ति चोरी होना प्रारंभ हो गया, यहाँ से निकालकर नालंदा म्यूजियम में रखा गया। बाहर में कुछ प्रतिमा पाया गया सर, जैसे तीसरे तीर्थंकर पारसनाथ, उनके माथे पर सात फन का ही निशान था, जो अलाउद्दीन बख्तियार खिलजी ने नष्ट किया। बाहर में कड़ी का निशान, लेफ्ट राइट साइड पिलर, ये छज्जेदार बरामदा था जो सभा मीटिंग हुआ करता था, लेकिन उन्नीस सौ चौंतीस की बिहार भूकंप में टूटकर खंडित हो गया। तो भारत सरकार सुरक्षा हेतु ईंट, प्लास्टर, चूना और पेरिस से मरम्मत किया गया सर। ये पूर्वी गुफा जो देख रहे हैं सर, जंगल झाड़ी मिट्टी नालंदा की तराई जैसा ढका हुआ था। जब इसकी रिसर्च उन्नीस सौ पाँच में किया गया तो दो तल्ले का गुफा पाया गया, एक पत्थर का और एक ईंटे का, लेकिन उन्नीस सौ चौंतीस के बिहार भूकंप में टूटा। तो भारत सरकार सुरक्षा हेतु जब उसकी पत्थर बाहर किया गया तो एक गरुड़ मोहिनी विष्णु का भी प्रतिमा मिला, लेकिन कीमती पत्थर था, यहाँ से निकालकर नालंदा म्यूजियम में रखा गया। कुछ दीवार पर प्रतिमा पाया गया सर, जो जैन धर्म और बौद्ध धर्म का पाया गया, लेकिन जैन धर्म गुप्ता काल पीरियड में एक धर्म से दो धर्मों को मानने लगे थे, दिगंबर और श्वेतांबर। जैसे में तेईसवें तीर्थंकर पारसनाथ, उसकी बगल में अजीतनाथ का प्रतिमा मिला। एक बगल में उसके भगवान बुद्ध का माता का नाम था माया। माया को संतान नहीं होता था तो सफ़ेद तारा और सफ़ेद हाथी छह दांत वाले उनको दर्शन दिया कि आपका जो संतान पैदा लेगा आज्ञाकारी और शिक्षित लेगा, तो भगवान बुद्ध का नोमिनी में जन्म लिया तो सात कदम कमल का फूल पर चलने लगा, उनकी माता मृत हो गए। एक भगवान बुद्ध जब बोध गया में बौद्ध ब्रिज के पास तपस्या किए थे, उनका भी बनाया गया सर, लेकिन अलाउद्दीन बख्तियार खिलजी ने सभी प्रतिमाओं को नष्ट कर दिया गया। तो पुराना राजगीर बसाया गया बस स्टैंड के पास, जो अजातशत्रु किला मैदान के नाम से जाना जाता है। तो राजगीर का ओल्ड नाम बोला गया गिरिवर्ज। गिरी का मतलब होता है पहाड़, वर्षमिस वासी। राजगीर पांच पर्वतों से घिरा हुआ है, जैसे में विपुलाचल, रत्नागिरी, उदयगिरी, सोनागिरी और वैभारगिरी वैली में सोन भंडार घिरा हुआ है। तो ये सुरंगों का भंडार है, जैन मुनियों का साधना गिरी है सर। एक से बाद मैं विराम देता हूँ।
अच्छा, जानना चाहेंगे, इस साढ़े पाँच बजे ही बंद हो जाता है, कारण क्या है इसका?
जी सर।
क्या ऐसे डिपार्टमेंट से ऐसा ही दो डिपार्टमेंट है तत्व विभाग उसी द्वारा बंद हो जाता है सर ये।
इसका कोई लॉजिक नहीं।
नहीं।
तो आप देख रहे हैं उपाध्याय जी हैं और यहीं के निजी निवासी हैं और इन्होंने सोनभंडार के बारे में स्पष्टीकरण दिया, बताया कि आखिर सोनभंडार क्या है और क्यों सोनभंडार इसका नाम पड़ा और पुराने इतिहास शुरू से बरसों पुराना, हजारों बरसों पुराना कहानी को इन्होंने आप लोगों के बीच रखा। ये है इसकी कहानी और इस वक्त राजगीर में है। राजगीर के तमाम जितने भी ऐतिहासिक कहानी है, तमाम चीज़ों को आपको दिखाते रहेंगे और भी बहुत सारे चीज़ें हैं जो यहाँ देखने को पर्यटक स्थल है और बहुत दूर दराज से लोग आते हैं। क्या-क्या यहाँ पे है, यहाँ पे एक शीशे का ब्रिज भी बना हुआ है ना, शीशे glass, glass bridge.
जी sir natural safari Glass bridge जिसको बोलते हैं नेचुरल सफारी और जू सफारी भी बना हुआ है सर।
हाँ अच्छा, वो अच्छा, क्या है उसमें?
नेचुरल सफारी शीशा का गिलास का ब्रिज बना हुआ है सर।
अच्छा,
उसी पर लोग जाते हैं चढ़ते हैं।
और जू सफारी भी है।
जू सफारी जानवर का है सर।
अच्छा, उसमें जानवर रहते हैं।
जी जी सर।
तो बहुत ही यूनिक चीज़ है यहाँ पे और देखने, देखने योग्य है, देखना चाहिए आप लोग को भी।
न्यू बना है सर।
जो भी, हालांकि बहुत दूर दराज से यहाँ पे लोग आते हैं देखने के लिए, बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि देखने योग्य है। बहुत अच्छा सुंदर जगह।
देखिए झूला नया झूला भी बना है सर।
हाँ, नया झूला बना हुआ है।
नया झूला अच्छा आपका आठ सीटर वाला बना है। उसके बाद बस झूला विश्रांति स्तूप जो जहाँ झूला बोलते हैं रोपे।
हाँ, कहाँ बना हुआ है? अच्छा, जी जी, हाँ।
उसके बगल में घोड़ा कटोरा भी बना हुआ है सर। घोड़ा कटोरा इसलिए नाम रखा कि राजा प्रजा लोग को वहाँ घोड़ा पानी पिया करता था।
हाँ। हाँ।
और कटोरा लाइक तरह का बना हुआ है वो झील इसी कारण के घोड़ा कटोरा बोला जाता है सर।
जी जी। चलिए, तो तमाम चीज़ों को उपाध्याय जी ने बहुत बहुत धन्यवाद आपको। तमाम चूँकि हमारे चैनल के माध्यम से पूरे देश के लोग आपको देख रहे हैं और आपने तमाम चीज़ों से अवगत कराया। बहुत बड़ी यहाँ राजगीर में बहुत भीड़ लगता है, तमाम लोग दूर दराज से आते हैं और समयानुसार यहाँ पे सब खुलता है और समयानुसार साढ़े पाँच बजे शाम में बंद भी हो जाता है। सुबह आठ बजे खुलता है ना शायद?
जी सर जी।
सुबह आठ बजे खुलता है।
आठ बजे। जी।
तो ये सुबह आठ बजे खुलता है और साढ़े पाँच बजे बंद हो जाता है। तो कुछ साइड जैसे सात बजे कौन कौन साइड बंद?
कुछ साइड सात बजे भी बंद होता है सर छः साढ़े जैसे साइड आपका हो गया अथी म्यूजियम हो गया सर म्यूजियम हो गया पांडु पोखर साढ़े छः बजे बंद होता है सर और जापानी मंदिर छः बजे फिर वो आप बेनू बंद छः बजे बंद होता है।
अच्छा, तो अलग अलग टाइमिंग है और टाइम रखने के पीछे जिला प्रशासन का कहीं ना कहीं कुछ उद्देश्य होगा, कुछ सिक्योरिटी के दृष्टिकोण से समय बनाया गया है कि कब कौन चीज़ खुला रहेगा, कब बंद होगा। तो ज़बरदस्त तरीके से यह एक बहुत ही सुंदर पर्यटक स्थल है। आप आइए, घूमिए, देखिए और राजगीर का एंजॉय कीजिए। चूँकि पूरे देश में यदि हम बात करें बिहार का, तो बिहार में ऐसे ऐसे कहानियाँ हैं जो पुराने बरसों पुराने इतिहास को आप ताज़ा कर सकते हैं, देख सकते हैं और समझ सकते हैं। तो देखते रहिए, तमाम खबरों को दिखाते रहेंगे SAMRIDHI NEWS पर। Thank.